सावनेर शहर के रेलवे क्वार्टर परिसर में रहने वाला चिराग प्रवीण पाटिल उम्र 9 वर्ष कुछ बैटरियों से खेल रहा था कि अचानक बैटरी में ब्लास्ट होने से उसके गाल व गर्दन पर गंभीर चोटें आई। घटना की जानकारी हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को लगते ही वे अपने सहयोगियों के साथ घटना स्थल पर पहुंचे और घायल बच्चे को प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र ले गए, जहां डॉक्टर मयूर डोंगरे ने बालक की जांच की, जिसमें उसे गंभीर चोटें होने से प्रथम उपचार कर उसे तुरंत मेडिकल हॉस्पिटल nagpur के ट्रॉमा सेंटर में उस पर इलाज के लिए भेज दिया गया।
तो हादसे की जानकारी हितज्योति के हितेश बंसोड़ ने मेडिकल हॉस्पिटल के डीन डॉक्टर राज गजभिये को देकर गंभीर रूप से घायल बालक पर तुरंत ही इलाज जारी करवाया। फिलहाल घायल बालक की हालत चिंताजनक बनी हुई है। इस घटना से हर माता-पिता सबक लेकर अपने बच्चों को सेल, बैटरी, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों से दूर रखें ताकि उन्हें ऐसे हादसे होने से बचाया जा सके। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।